नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
cm Hemant से ईडी दोबारा करेगी पूछताछ, सात दिसंबर को बुलाया। cm Hemant सोरेन को एक बार फिर से ईडी जांच के लिए बुला सकती है। कहा जा रहा है कि दिसंबर को पहले हफ्ता में cm Hemant सोरेन को बुलाया जाएगा। हालांकि इस बात की आधिकारिक पुष्टि न तो सीएमओ से की जा रही है, न ही ईडी की तरफ से। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को ईडी दोबारा पूछताछ के लिए दिसंबर के पहले सप्ताह में बुला सकती है। मुख्यमंत्री को दोबारा पूछताछ बुलाने को लेकर Jharkhand में चर्चाओं का बाजार गर्म है। हालांकि अभी तक ईडी की तरफ से इसकी कोई पुष्टि नहीं की गई है कि दिसंबर महीने के पहले सप्ताह में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को दोबारा पूछताछ के लिए बुलाया गया है। बता दें, चर्चा में है कि ईडी ने सात दिसंबर को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को दोबारा बुलाया है। हालांकि इस बात की आधिकारिक पुष्टि न तो ईडी ने की है और न ही सीएमओ की तरफ से इस संबंध में कोई सूचना दी गई है। लेकिन Jharkhand में इस बात को लेकर चर्चाओं का बाजार बेहद गर्म है कि दिसंबर महीने के पहले सप्ताह में ईडी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को दूसरी बार पूछताछ के लिए बुलाया है। Jharkhand में पछिया हवा ने बढ़ाई ठंड। Jharkhand की राजधानी Ranchi समेत आसपास के जिलों में ठंड का असर बढ़ने लगा है। उत्तर पश्चिमी दिशा से बह रही ठंड हवा ने मौसम का मिजाज बदल दिया है। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi के वरीय वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि पूरे राज्य में पछिया हवा का असर दिखने लगा है। अगले दो से तीन दिनों तक तापमान के गिरने की संभावना है। सुबह में कोहरा और धुंध और बाद में मौसम साफ रहने के संकेत दिए गए हैं। मौसम विज्ञानी ने बताया है कि पश्चिमी दिशा की हवा कनकनी बढ़ाएगी। उन्होंने बताया है कि अभी उत्तरी क्षेत्रों में बर्फबारी और ठंड हवा के बहने का असर Jharkhand में दिखने लगा है। बता दें कि सुबह में कोहरा के कारण और शाम के बाद ठंड का एहसास हो रहा है। नगर निकाय चुनाव टला तो फिर से शुरू करनी होगी प्रशासनिक प्रक्रिया। Jharkhand नगर निकाय चुनाव को लेकर रोस्टर जारी हो गया है। रोस्टर जारी होते ही आरक्षित सीटों को लेकर विरोध प्रदर्शन शुरू हो गया है। वहीं सरकार भी इसको लेकर मंथन कर रही है। पिछले दिनों टीएसी की बैठक में भी चुनाव की तारीख को लेकर कोई स्पष्ट निर्णय नहीं हुआ। इससे चुनाव टलने का संशय उत्पन्न हो गया है। अगर नगर निकाय चुनाव टल गया तो फिर से प्रशासनिक प्रक्रिया शुरू करनी होगी। सूत्रों के अनुसार अगर नगर निकाय चुनाव टला तो यहाँ पर पूरी प्रशासनिक प्रक्रिया फिर से शुरू करनी होगी। पाँच जनवरी 2023 से नए मतदाता सूची मान्य हो जाएगा। इसके कारण फिर से वार्ड वार मतदाता सूची का विखंडीकरण करना होगा। वहीं मतदाता सूची का प्रारूप प्रकाशन होगा, आपत्ति लेनी होगी, साथ ही इसका निष्पादन भी करना होगा। नए सिरे से निर्वाचित तथा सहायक निर्वाची पदाधिकारियों की सूचना भी जारी करनी होगी।
कुर्मी महतो को आदिवासी घोषित करने की मांग पर आपत्ति। पश्चिमी सिंहभूम जिले से कुर्मी महतो समुदाय की आदिवासी घोषित करने की मांग आदिवासियों को रास नहीं आ रही है। इस मांग के विरोध में आदिवासी समुदाय के कुछ लोग सड़क पर उतर आए। कोल्हान के मुख्यालय चाईबासा में मंगलवार को आदिवासी समुदाय के लोगों ने जन आक्रोश बाइक रैली भी निकाली, जिसमें समुदाय के लोगों ने एकजुट होकर मुख्यमंत्री, मंत्री और विधायकों का पुतला भी जलाया। वहीं रैली टाटा कॉलेज मैदान से शुरू होकर तांबो चौक, बस स्टैंड होते हुए पोस्ट ऑफिस चौक पहुंची। यहां सभी इकट्ठा हुए और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, मंत्री चंपई सोरेन, विधायक दशरथ गगई, विधायक निरल पूर्ति, विधायक शशि भूषण का पुतला दहन किया। चक्रधरपुर में धारा 144 लागू। गिरिराज सेना हिंदूवादी संगठन के प्रमुख कमलदेव गिरी की हत्या के बाद चक्रधरपुर में धारा 144 लागू है। चक्रधरपुर में रैपिड एक्शन फोर्स की तैनाती भी कर दी गई है। वहीं इस हत्या के विरोध में दुकानदारों ने स्वेच्छा से ही अपनी दुकानें बंद रखी है। बता दें, पश्चिमी सिंहभूम जिला के चक्रधरपुर में गिरिराज सेना हिंदूवादी संगठन के प्रमुख कमलदेव गिरी की हत्या के बाद शहर में तनाव है, जिसे ध्यान में रखते हुए चक्रधरपुर में धारा 144 लागू कर दी गई है। साथ ही पूरे शहर को पुलिस छावनी में तब्दील कर दिया गया है। हाथी दांत के साथ पांच तस्कर गिरफ्तार। चाईबासा से बड़ी खबर है। बता दें, वन विभाग के पदाधिकारियों ने कई हाथी दांत बरामद किए हैं, साथ ही पांच तस्कर को भी पकड़ लिए हैं। पश्चिमी सिंहभूम जिला के चाईबासा शहर स्थित कुम्हार टोली से कई हाथी दांत बरामद हुए हैं। चाईबासा वन विभाग के पदाधिकारियों ने गुप्त सूचना के आधार पर यह कार्रवाई की है। इस दौरान चाईबासा वन विभाग के पदाधिकारियों ने पांच तस्करों को भी गिरफ्तार किया है। जानकारी के अनुसार पदाधिकारियों ने दस हाथी दांत बरामद किए हैं। माय माटी भाषा और संस्कृति को मिला संगीत नाटक अकादमी। संगीत नाटक अकादमी ने वर्ष 2019, 2020 और 2021 के लिए पुरस्कारों का ऐलान कर दिया है। आज़ादी के अमृत महोत्सव के मौके पर पूरे भारत भर से करीब छियासी कलाकारों को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया। बता दें, संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार में Jharkhand की माय माटी भाषा और संस्कृति को भी शामिल किया गया है। Jharkhand के लोक नायक कलाकार नंदलाल नायक ने अपने पुस्तक पोस्ट में लिखा है कि वास्तव में मुझे गर्व है, मेरी सिफारिश को संगीत नाटक अकादमी परिषद ने स्वीकार किया, इसके लिए धन्यवाद। उन्होंने भरोसा दिया कि माय माटी भाषा और संस्कृति के तहत भविष्य में और भी प्रस्तुति दी जाएगी। चतरा में पाँच साल तक के 60 प्रतिशत बच्चों को एनीमिया। Jharkhand के चतरा जिले में बच्चों में कुपोषण की स्थिति गंभीर है। जिले में पाँच साल तक की उम्र के 60 फीसदी से ज़्यादा बच्चे एनीमिया के शिकार हैं। वहीं करीब 50 फीसदी बच्चे ऐसे हैं जो बौने रह गए। वहीं 30 फीसदी से ज़्यादा बच्चे कुपोषित हैं। वहीं इक्यावन फीसदी से ज़्यादा बच्चों का वजन भी कम है। Jharkhand स्टेट फूड कमीशन की न्यूट्रिशन रिपोर्ट पर गौर करेंगे तो पाएंगे कि उचित पोषण के अभाव में उनचास पॉइंट छः फीसदी बच्चे बौने रह गए, जबकि तीस पॉइंट छः फीसदी बच्चे कुपोषण का शिकार हुए। वहीं इक्यावन पॉइंट तीन फीसदी का वजन कम रह गया, जबकि साठ फीसदी बच्चों में खून की कमी है। वहीं दस फीसदी बच्चे गंभीर रूप से कुपोषण के शिकार हैं। बाबा मंदिर में क्यूआर कोड से होगी एंट्री। बाबा मंदिर में शीघ्र दर्शनम व्यवस्था के तहत जलार्पण करने वाले भक्तों की सुविधा को और बेहतर बनाने के उद्देश्य से नई व्यवस्था बनाई गई है। इसके तहत अब शीघ्र दर्शनम शुल्क देने के बाद भक्तों को कार्ड की जगह कागज पर अंकित वन टाइम क्यूआर कोड दिया जाएगा। इस कोड को शीघ्र दर्शनम मशीन में लगे स्कैन में स्कैन कराते ही मशीन में लगा ऑटोमेटिक गेट दो सेकेंड के लिए खुलेगा। इससे बाद में भक्त प्रवेश करेंगे। इन क्यूआर कोड का उपयोग एक बार ही किया जा सकता है। मंदिर प्रबंधन से मिली जानकारी के अनुसार इस नई व्यवस्था को लागू करने का मुख्य उद्देश्य खर्च को कम करने के साथ साथ व्यवस्था को बेहतर बनाना है। कोडरमा उपायुक्त पर भड़के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने शुक्रवार को कोडरमा के कोडरमा मेडिकल कॉलेज के निर्माण कार्य का औचक निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने भवन निर्माण में लगाए जा रहे सामग्री को देखा। स्थिति देख उन्होंने नाराजगी जताई है। जायजा लेने के बाद उन्होंने भवन की नींव एवं भवन निर्माण में प्रयोग की गई छड़ की गुणवत्ता को जांच कराने का निर्देश दिया। मंत्री ने कहा है कि भवन निर्माण में प्रयोग की गई छड़ को प्रयोगशाला में भेजकर इसकी गुणवत्ता जांच करें। इसके साथ साथ कर्मा मेडिकल कॉलेज के पूरे प्राकलन की समिति करने की बात कही है। उन्होंने उपायुक्त आदित्य रंजन से जांच दल गठन कर पंद्रह दिनों के अंदर जांच रिपोर्ट उपलब्ध कराने का निर्देश भी दिया है। पलामू में आठवीं की छात्रा से दुष्कर्म। पलामू जिले के हुसैनाबाद थाना क्षेत्र के उग्रवाद प्रभावित गांव चोरपहरा में नाबालिग लड़की से दुष्कर्म के बाद उसका अश्लील वीडियो बनाकर चार महीने तक शोषण किया गया। जब लड़की ने इसका विरोध किया तो उसने वीडियो और फोटो वायरल कर दिया। इस मामले में पीड़िता के पिता ने हुसैनाबाद थाना में केस दर्ज कराकर न्याय की गुहार लगाई है। पुलिस मामले की जांच कर रही है। इस घटना को लेकर पीड़िता के पिता ने गांव के ही एक युवक सनोज पासवान के खिलाफ नामजद प्राथमिकी दर्ज कराई है। चतरा में पाँच लाख के इनामी नक्सली सहदेव यादव के घर पर चला बुलडोजर। चतरा जिले के राजपुर थाना क्षेत्र के सिकिंद गांव में पुलिस ने पाँच लाख के इनामी नक्सली सहदेव यादव के घर को बुलडोजर से ध्वस्त कर दिया है। इसके साथ ही अदालत ने जारी गिरफ्तारी एवं कुर्की जब्ती के आदेश का पालन कराते हुए कार्रवाई की है। पुलिस ने इस दौरान घर की कुर्की जब्ती की। आपको बता दें कि नक्सली सहदेव यादव लंबे समय से फरार चल रहा है। चतरा के पुलिस कप्तान राकेश रंजन ने कार्रवाई के लिए थाना प्रभारी विकास पासवान के नेतृत्व में एक टीम का गठन किया था। इस टीम में एसआई राजेश शर्मा, जिला बल व सीआरपीएफ के जवान भी शामिल थे।
हजारीबाग में मिड डे मील में परोसा गया सड़ा हुआ अंडा। हजारीबाग जिला अंतर्गत केरेडारी प्रखंड मुख्यालय के समीप स्थित कन्या मध्य विद्यालय प्रबंधन द्वारा बच्चों के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। शुक्रवार को विद्यालय के बच्चों को एमडीएम में सड़ा हुआ अंडा दिया गया। खाना के साथ सड़ा हुआ अंडा मिलने पर बच्चों ने इसका विरोध किया और विद्यालय के बच्चे हाथ में सड़े अंडे को लेकर शिकायत करने केरेडारी प्रखंड कार्यालय पहुंचे, जहां पहुंचते ही बच्चों ने केरेडारी बीडीओ किस्टो कुमार बेसरा से विद्यालय सचिव, अध्यक्ष एवं संयोजिका द्वारा घटिया भोजन एवं सड़ा हुआ अंडा देने की शिकायत की। साथ ही विद्यालय में गुणवत्ता युक्त भोजन की व्यवस्था कराने की मांग भी की है। गैस सिलेंडर लीकेज से dumka बालिका छात्रावास में आग लगने से 45 लाख की क्षति। dumka नगर थाना क्षेत्र के कड़हर बिल स्थित एसपी कॉलेज के एकमात्र बालिका छात्रावास में शुक्रवार की सुबह सात बजे आग लग गई। हादसा उस वक्त हुई जब छात्रावास में खाना बनाया जा रहा था कि गैस सिलेंडर लीकेज होने की वजह से 18 बेड वाला हॉल पर रखा सारा सामान जलकर राख हो गया। स्थानीय लोग और दमकल कर्मियों की मदद से आग पर काबू पाया गया। इस दौरान जान बचाकर भागने के क्रम में गिरने से स्नातक सेमेस्टर चार की छात्रा बसंती मुर्मू का पैर फ्रैक्चर भी हो गया है, जिसे इलाज के लिए मेडिकल कॉलेज अस्पताल में भर्ती कराया गया। इस हादसे में सत्तर छात्राओं का सारा सामान जल गया, जिसकी कीमत करीब तकरीबन 45 लाख आंकी गई है। उपायुक्त शशि रंजन ने कहा, स्कूल हाजिरी बनाने के लिए नहीं आए। उपायुक्त शशि रंजन शुक्रवार को Shri Hari plus two high school का निरीक्षण करने पहुंचे। इस क्रम में डीसी कक्षा बारह के क्लासरूम में पहुंचे, वहां शिक्षक नहीं थे, छात्र पढ़ाई कर रहे थे। डीसी ने छात्रों से पढ़ाई के बारे में पूछताछ की। इसके बाद बेंच पर बैठकर हिंदी की पुस्तक हाथ में लेकर छात्रों को पढ़ाने लगे। डीसी हरिवंश राय बच्चन द्वारा पुस्तक में लिखी कविता छात्रों को सुनाने के लिए कहा। एक भी छात्र कविता नहीं सुना पाया। डीसी ने कोई भी कविता सुनाने के लिए बोले पर एक भी छात्र कविता नहीं सुना पाए। डीसी ने अमिताभ बच्चन के पिता का नाम पूछा, इसका भी जवाब छात्र नहीं दे पाए। इसे डीसी नाराज हो गए। शिक्षकों से कहा है कि बच्चों की पढ़ाई की स्थिति अच्छी नहीं है, स्कूल का नाम खराब मत कीजिए, लापरवाही बर्दाश्त नहीं करेंगे, बच्चों को अच्छी तरह पढ़ाइए। Jharkhand में वीडियो गेम खेलने के दौरान नाबालिग ने लगाई फांसी। चक्रधरपुर में वीडियो गेम खेलने के दौरान चौदह वर्षीय एक बच्चे ने फांसी लगाकर जान दे दी है। यह लड़का आठवीं क्लास का छात्र था। जब लोग दरवाज़ा तोड़कर कमरे में पहुंचे तो फंदे से लटकती लाश के सामने कंप्यूटर पर वीडियो गेम ऑन था। बच्चे की मां डीपीएस में टीचर है, जबकि पिता चक्रधरपुर रेल मंडल के सीनियर डीएससी ओंकार सिंह के स्टेनो हैं। घटना के वक्त बच्चा घर में अकेला था। लड़का तबीयत खराब होने की बात कहकर स्कूल नहीं गया। घटना चक्रधरपुर रेलवे कॉलोनी में हुई है। धन्यवाद।